नमस्कार नियूज आज में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ संचिता शुक्ला सतना के रहाइशी इलाके में घुसे तेंडियों को फारेस्ट के रेस्क्यू टीम ने पाज घंटे की मशक्कत के बाद सुरक्षित पकड़ लिया तेंडियों के शहर में घुस जाने की सूचना पर इलाके में खासी भीड उमड पड़ी जिससे फॉरिस्ट के आमले को रेस्क्यू करने में खासी दिक्कत का सामना करना पड़ा सतना में सुबा आट बजी तेंडुआ देखा गया सतना के रेहाईशी इलाके बगहा इलाके में ये तेंडुआ मुकेश चौधरी के कच्चे घर में खुसकर एक कमरे में दुबक कर बैठ गया गनीमत रही की घर के सदस्यों पर हमला नहीं किया तेंडुआ की आमत से पूरिज सतना में संसनी फैल गई खबर फैलते ही तमाश बीनों की भारी भीड जमा हो गए पुरिज बलकी कोशिजों के बाद भी बिना तेंडुआ देखे बिना भीड मौके से जाने को तैयार नहीं थी तेंडुआ को पकड़ने के लिए मुकनपूर से सतना पहुंची फॉरिस की टीम ने पहले स्थल का मुआयना किया फिर ट्रेकुलाइस कर तेंडुआ को बिखोश किया इसके बाद उसे पिंजरे में डाल दिया गया अब यह है तो आज पास के जिंगल का वो सकता है कि आज पास महां बकरी पारने वाले लोग हूं वही फेमली के लोग हूं बकरी पारने वाले हूं मुकुनपुर से आई रेस्क्यू टीम ने घंटो की मेहनत के बाद तेंडुए को पकड़ लिया गया इसे मुकुनपुर सफारी ले जाया गया है जहां उसका मैडिकल किया जाएगा तेंडुआ सतना शेहर में कैसे आया इसके कयास लगाया जा रहे है पकड़ा गया तेंडुआ नर है या मादा इसका पता नहीं चल सका है तेंडुआ के पकड़े जाने के बाद लोगों ने रहत की सास ली पिंजरे में कैद हुआ तेंडुआ भेड को देखकर आकरमक होने लगा था इससे उसे ततकाल मुकुनपुर सफारी रवाना कर दिया गया सतना से नियूज आज के लिए आनन सिंग की रिपोर्ट और इसी के साथ मुझे दीजिये जाज़त और आप देखते रहे नियूज आज प्राइ टेस्टाने देखते विए देखको की रिपोर्ट